लुगाइस, वेलकम टो स्टडीफोर सिविल सर्विसेस इस वीडियो में देखेंगे आर्मी रेंक्स इन इंडिया और उनकी पूरा सैलले स्ट्रक्टर पूरी आर्मी रेंक्स जो भी इंडिया में हारेर्की है उनकी जैसे सोलजर जो है वो मिनमम रहें के आर्मी में इंडियन आर्मी में और फील्ड मार्शल ये हाइस्ट सेरिमोनियल पोजीसान है वैसे जनरल तक जनरली आर्मी में जाते हैं जो आर्मी चीफ होता है वो जनरली जनरल होता है तो इसमें हम पूरा इसका डिसकस करेंगा आर्मी की रैंग्स का आर्मी क हार एरकी का और प्लस आर्मी का जो भी सेलरी स्ट्रक्चर होता है अभी आर्मी की न्यूज इसलिए आ रही काफी क्योंकि जो अभी करेंट आर्मी के चीफ है दल बीर सिंग सुहाग वो रिटायर होने वाले हैं और उनकी जगह पर आएंगे लेफ्टन जनरल विपिन रावत जो कि 58 इड़े हैं और टूटल आर्मी की इंडिया में जो अभी इस्टेंड कर एक में तीरा लाखस की हैं अंडिया में और एंडियान आर्मी की फांटेशन होई थी किसका कैसे recruitment होता है plus two के बाद कौन से job मिलती है NDA के बाद कौन से job मिलती है ECDS के बाद कौन से job मिलती है तो सब कुछ इसमें देखेंगे Command structure में अगर आप देखें तो President of India जो होता है वो Supreme Commander of the Armed Forces होता है यानि कि Army, Navy और Air Force तीनों का जो Supreme Commander होता है वो होता है President of India ये Army में सबसे बड़ा होता है Chief of Army Staff यानि कि जो Army का Chief होते हैं जैसे दल्बीर सिंग्स हो आगा है जनरली जनरल रेंक के होते हैं ये क्योंकि अब General या फिर Lieutenant General के अब Field Marsal वाली जो पोश्टर वो खतम कर दीगी तो अगर आप देखें इसमें तो साथ इसमें टोटल ये कमांड है जिसे कि इस्टरन कमांड है, सेंटरल कमांड है, नॉर्टरन कमांड है, साउधन कमांड है, साउथ वेस्टरन कमांड है, वेस्टरन कमांड है और ट्रेनिंग कमांड है ट्रेनिंग कमांड में यह नोडल एजनसी होती है, जितने भी इंस्टिटिशनल ट्रेनिंग होती है, आर्मी में सब यह ही कंड़क्ट कराती है, और अलग एक इंडिपेंडेंट पैराशूट ब्रिगेड भी है, जो कि आगरा बेजड है, फिर अगर आप देखें, आर्मी में अगरेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंग जूनियर कमिशन डाफिसर बनते हैं और फिर अगर इन्होंने ग्रेजुएशन भी कर लिया तो फिर कमिशन डाइक तक भी आ सकते हैं देखिए अगर अगर किसी भी बंदे का सोलजर या सिपाई सिपाई के रूप में हुआ है रेकूट्मेंट स्टार्टिंग हुई है तो ऐस से इसकी एरेर की चलेगी पहले सिपाई यह फिर राइफल में फिर लांस नायक बनेगा प्रमोटो के फिर नायक फिर हवलदार फिर नायक सुबेदार फिर सुबेदार फिर सुबेदार मीजर देखिए अगर किसी बंदे ने सिपाई से इंट्री किये और उसने फिर होगा honorary captain से लेकिन अगर आपने इंडियन आर्मी को जोईन कि है NDA और CDS exams clear करने के बाद या फिर जैसे BTEC के बाद आजकल कही सारे exams होते हैं और भी जो 70% मांगते हैं अब BTEC में भी और 70% मांते हैं प्लस टू में और BTEC के तुरू कही सारे जो इंट्री होती है टीजी सी यह जो टेक्निकल graduate trainee वाली होती है और प्लस NDA CDS तब आपकी रहर की ऐसे होगी कि दिखिए NDA में जुड़क जाते हैं पहले उनको graduation करा बनाया जाता है और फिर बनाया जाता है लेटनेंट फिर captain फिर major फिर लेटनेंट करनल फिर करनल फिर ब्रिगेडियर फिर major general और फिर लेटनेंट जनरल तो यह NDA CDS की ऑफीशर ट्रेंग है फिर आप और आगे अगर देखें इसमें यह डेकिए सबसे जो लोवेस्ट पोस्ट है वह सिपाई की उसका पेबेंड इतना होता है पासजर दोसों से बीजर दोसों तो करीबन उसकी सहली आती 25,000 फिर सेकंड पोस्ट है जो सिपाई से थोड़ी से बड़ी जब प्रमोट हो जाता है तो लांस नायक बनता है उसकी सहली 30,000 के कर अद्रीप है और प्रमोट जाता है तो हवालदार बनता है उसकी 40,000 पिर नायक सुचों बनता है फिर 45 उसकी आ जाती है फिर सुचों बनता है 50,000 और सूचों बन्जाता है बोगारिके 35,000 2,000 तो अगर आपने प्लसट नी और graduation नहीं की और science आपका subject नहीं है तो फिर आप सुभेदार major तक ही के वल पहुंच सकते हो highest लेकिन अगर आपने graduation करके entry की है NDA, CDS या फिर BTEC करके तो आपकी lieutenant से entry होती है lieutenant से जिसकी सहल होती है 68,000 फिर promote होके बनता है captain जो 75,000 होती है फिर major बनता है, 1,00,00 के करीब होती है फिर lieutenant colonel बनता है 1,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00, होती है cabinet secretary होता है जो government of India उसके बराबर तो वो अब अगर आप देखें इसमें तो सबसे पहले इसमें पॉर्टम और पॉल से चालो करते हैं तो यह नॉन कमिशन जो पॉल ओफीसर्स हैं यह वाले सबसे अग्टि लिवल होता है जो राइट साइड में जो पॉट्रम देख रहा है दिक्राःटि से इंट्रि फिर बनता है Lance राइक लास राइक उसको इन्फेंट्री में बोलते हैं और कैवल्डी में बोलते हैं acting लांस टेफर्दर फिर लाइंस नायक से प्रमोट करके बनता है नायक फिर बनता है हवलदार तो यह हो गए नॉन कमिशन ओफिसर और फिर उसके बाद जूनियर कमिशन ओफिसर बना दिये जाते हैं इनको नॉन कमिशन को प्रमोट करके तो बनते हैं यह नायब सुबेदार फिर सुबेदार और फिर सुबेदार मेजर हाई है स्पोस्ट होती है जो प्लस टू से जाता है और जिसने जो graduation नहीं करता है और जिसका science subject नहीं होता है तो ये है देखिए ये non commissioned officer से entry होती है और finally junior commissioned officer बनके निकलते हैं अगर आपने graduation ना किया हो तो ये अरल की दी हुए है ग 뉴스 में पार यह जो एक्टिंग गोर पोश्ट आप इसमें घो कोई neste video रहते हैं इसको जो सिपाई होता है जो उसको कुछ नहीं होता है, वो सिर्फ ऐसे ही होता है, उसको कोई इंसिगने नहीं होती है, जब प्रमोट होके लांस नायक बनता है वो, तब उसके में एक आ जाती है, फिर जब प्रमोट होके नायक बनता है, तो ये दो इंसिगने आ जाती है, फिर जब ब जो गौर्वर्मेंट आफ इंडिया का असोग का सिंबल है यह बन जाता है और यही देखेस में लिखा हुआ है कि सिपाय को यह इसी इंसिग्निया नहीं है फिर जो यह लांज रैक होता है वही होता है जो नायप रिसालदार होता है कैवल्री में और आर्मर्ड रेजिमेंट म इसको जमादर में व कंसे सुपहदार में और रिसालदार मेजर चैवल्री और सिर्फाइब आपने इसपाई बोलते हैं कावली और आरमन में सोहर बोलते हैं तो इसमें कोई भैज नहीं होता है और ये 19 साल की सर्विस है प्रसाओंडार होता है अगर पिर इसके बाद प्रमोठ होकी बनता है लांस नाइक और जिसको का वली मोंता है है एक्टिंक लास बतर थो बाइस साल की सर्वीज से फॉट्टी एट फिर 24 साल की स्रवीज आ फॉट्टी नाइन तो कि ये सुवोर says Hag river सर में और समथ 되면 हम पीजर सब्सक्राएब organs AW सब्सक्राम कि आउम स्क्राइब के लिए पुरी आइए स्टेंग उ garbage नंदी के लोग जाते हैं उनके लिए लेफ्टेंट से इंट्री करते हैं फिर कैप्टन फिर मेजर फिर लेफ्टेंट करनल फिर करनल फिर ब्रिगेडियर फिर मेजर जनरल फिर लेफ्टेंट जनरल और फिर जनरल और फिर फिर फिल्ड मार्सल या फिर यह अब रैंक खतम कर दीगे यह ऑनुररी रैंक है यह वाड